तो दोस्तों, देश की नंबर एक एग्रोकेमिकल कंपनी बात करें यूपीएल की, तो इन्होंने अपना बाईबैक अनाउंसमेंट कर दिया है। आफ्टर एट इयर्स इनका जो बाईबैक है वो हमें एक बार फिर से देखने को मिल रहा है। इससे पहले जो बाईबैक आया था वो लगभग 263 करोड़ रुपीस का बाईबैक आया था आठ साल पहले। और आज की डेट में अगर हम बात करें यहाँ पे बाईबैक की, तो आप देख सकते हैं इस बाईबैक का जो मैक्सिमम साइज है वो है 1100 करोड़ रुपए, यानी कि ये मैक्सिमम इतना अमाउंट जो है वो बाईबैक पर एक्सपेंड करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि 2 मार्च को यहाँ पे बोर्ड ने जो है तो प्रपोजल को अप्रूव कर दिया है कि ये 1100 करोड़ का जो है तो मैक्सिमम बाईबैक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो 1100 करोड़ रुपए है ये इनके रिजर्व का जो है वो 5.71 परसेंटेज देखने को मिलता है, यानी कि कंपनी अपने रिजर्व में से कुछ पैसे यूज करके खुद के ही शेयर्स को बाईबैक कर रही है। वॉरेन बफे की माने तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव स्टेप होता है किसी भी कंपनी का, क्योंकि कंपनी देखिए कोई भी अगर हम पर्सन की बात माने तो कोई भी व्यक्ति जो है तो सबसे ज़्यादा किसी के बारे में जानता है तो वो खुद के बारे में जानता है। मुझे लगता है as per the Warren Buffett की मैं बात करूं तो यहाँ पे कोई भी कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसको अगर सबसे ज़्यादा जानकारी होगी, एक डिटेल में अगर नॉलेज होगी, तो वो सबसे ज़्यादा उन्हें उनकी ही कंपनी के बारे में होगी। और ऐसे में जब वो बाईबैक करते हैं तो डेफिनेटली उनको ये लगता है कि कंपनी की जो अर्निंग्स है वहाँ पर आने वाले टाइम में फ्यूचर में काफ़ी अच्छी होने वाली है, कंपनी काफ़ी अच्छे स्टेप्स ले रही है और उनकी ग्रोथ जो है आगे बहुत अच्छी होने वाली है। और इसीलिए कंपनी जो है वहाँ पे वो खुद के ही शेयर्स को बाईबैक करती है, ना कि दूसरे के शेयर्स का बाईबैक करने जाती है। अब यहाँ पर अगर हम बाईबैक की डिटेलिंग में जाएं तो आप देख सकते हैं कि price not exceeding 875 rupees per share, यानी कि यहाँ पे ये जो बाईबैक करेंगे वो ओपन मार्केट से कर रहे हैं और ओपन मार्केट में प्राइस 875 से ऊपर नहीं होगा तब ही वो सारे के सारे बाईबैक कर लेंगे। तो देखिए ये जो बाईबैक है ये टीसीएस के बाईबैक से काफ़ी अलग है, क्योंकि टीसीएस ने वहाँ पे टेंडर वाला बाई बाईबैक किया था, जहाँ पे ये था कि वो एक फिक्स्ड प्राइस था कि साढ़े चार हज़ार पे ही वो बाईबैक करेंगे और fixed equity number of shares थे कि वो इतने शेयर इतने प्राइस पर बाईबैक करेंगे, जो कि इन पॉइंट ऑफ रिटर्न के हिसाब से बात करें तो काफ़ी पॉजिटिव था कि आप लोअर प्राइस में लेकर के और उसमें टेंडर अप्लाई करें और अगर एक्सेप्टेंस रेशियो काफ़ी अच्छा है उस कंपनी में तो वहाँ पे आपके रिटर्न के चांसेस काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। लेकिन ये वाला बाई बाईबैक जो है तो वो कुछ इन्फोसिस जैसा बाईबैक था, जो कि कुछ टाइम पहले अभी इन्फोसिस ने बाईबैक किया था, ओपन मार्केट से था यहाँ पे, यानी कि वो एक्सचेंज के थ्रू ही शेयर्स को बाई करेंगे, कोई टेंडर का उसमें प्रोसीजर नहीं है जिसमें वो शेयर होल्डर या फिर किसी इंस्टीट्यूशन से डायरेक्टली शेयर को वहाँ पे बाई कर रहे हों।
तो ओपन मार्केट में कुछ कहानी वैसी ही होगी जैसे सपोज करें अभी की टाइम में यूपीएल का प्राइस अराउंड 700 चल रहा है तो वो यहाँ से भी बाईबैक करना स्टार्ट कर सकते हैं, 725 के आसपास भी बाईबैक कर सकते हैं, 750 के भी आसपास बाईबैक कर सकते हैं और तब तक वो बाईबैक करेंगे जब तक कि इसका मैक्सिमम प्राइस 875 ना हो जाए, यानी कि 875 के नीचे के ही सारे बाईबैक होंगे। और ऐसा भी हो सकता है कि वो कल के कल ही सात सौ दस रुपये में सारा का सारा बाईबैक कर लें। अब अगर हम यहाँ पे कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जाएं तो अगर इनका मैक्सिमम साइज 1100 करोड़ रुपए है और मैक्सिमम प्राइस जो है वो 875 है, तो उस केस में आप देख सकते हैं कि नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स जो होंगे वो होंगे एक करोड़ पच्चीस लाख इकहत्तर हजार चार सौ अट्ठाईस इक्विटी शेयर्स। यानी कि अगर इस प्राइस पे उन्होंने इतने अमाउंट का बाईबैक किया तो प्रमोटर की होल्डिंग जो है वो 1.65 परसेंटेज से बढ़ जाएगी। लेकिन चूंकि ये ओपन मार्केट से बाईबैक हो रहा है तो यहाँ पे इन्होंने जो मैक्सिमम बाईबैक का साइज दिया है 1100 करोड़ रुपए, तो ये मैक्सिमम बाईबैक साइज है, यानी ये इससे ज़्यादा का बाईबैक नहीं करेंगे। लेकिन इन्होंने ये नहीं कहा है कि इतने का ही बाईबैक करेंगे, यानी कि यहाँ पे एक मिनिमम बाईबैक साइज भी है और वो है इसका 50 परसेंट, यानी साढ़े पाँच सौ करोड़। तो यानी कि कंपनी जो है साढ़े पाँच सौ करोड़ से लेकर के 1100 करोड़ रुपए तक का यहाँ पे बाईबैक कर सकती है। और अगर उन्होंने साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए पर एट सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर बाईबैक किया तो वहां पे ये जो इक्विटी शेयर्स थे, जो एक करोड़ पच्चीस लाख इकहत्तर हजार चार सौ अट्ठाईस इक्विटी शेयर्स का बाईबैक था, वो कम होकर के यहाँ पे sixty two lakh eighty five thousand seven hundred and fourteen equity shares हो जाएंगे। तो यानी कि कुल मिला के आप मोटा मोटा ये समझिए कि कंपनी जो है 550 करोड़ रुपए से लेकर के 1100 करोड़ रुपए तक का बाईबैक करेगी, जहां पे इनका जो मैक्सिमम बाइंग शेयर प्राइस है वो 875 रुपीस से ज़्यादा नहीं होगा। कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करें, फंडामेंटली कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है। आप देख सकते हैं कंपनी जो है एग्रोकेमिकल के बिजनेस में हमें देखने को मिलती है। निफ्टी 50 का ये जो है ये एक पार्ट है और आप देख सकते हैं ग्लोबल लीडरशिप है इस कंपनी की। ऑलमोस्ट 138 नेशंस में इनकी प्रेजेंस है। अगर हम यहाँ पे इनके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ की बात करें तो आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पे 44 manufacturing facilities all over the world आपको देखने को मिलेंगे, जहां पे यूरोप में, लैटिन अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में भी इनकी प्रेजेंस आपको देखने को मिलती है। इनके अगर यहाँ पे हम प्रोडक्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो रेवेन्यू है ऑलमोस्ट 40% हर्बिसाइड से, 33% इंसेक्टिसाइड से और यहाँ पे रिमेनिंग 27% जो है वो फंजीसाइड से यहाँ पे जनरेट होता है। इनफैक्ट अगर हम कंपनी के आर एन डी कैपेसिटी की बात करें तो you can see here कि almost 2.23 percentage of the sales यहाँ पे कंपनी जो है आर एन डी में स्पेंड करती है, विच इज क्वाइट गुड. और इसके अलावा आप देख सकते हैं मोर देन 25 फैसिलिटीज यहाँ पे अक्रॉस द वर्ल्ड इनके आर एन डी फैसिलिटीज जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगी।
फाइनेंशियल्स की बात करें तो आपको इनके जो रेवेन्यू है एकदम अप ट्रेंड में देखने को मिलेंगे और प्रॉफिटेबिलिटी भी आपको इंक्रीज होती हुई देखने को मिलेगी। कंपनी की अगर हम सेल्स ग्रोथ की बात करें तीन साल, पाँच साल, दस साल में तो काफ़ी बेहतर आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो ये नंबर भी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर हम इनके स्टॉक प्राइस के सीएजीआर ग्रोथ की बात करें टेन ईयर्स में जो है ट्वेंटी थ्री परसेंट, बाकी पाँच और तीन सालों में देखेंगे तो वो ग्रोथ नहीं देखने को मिलती है जो इनके प्रॉफिट और इनके सेल्स में देखने को मिलेगी। उसका जो मेन रीज़न है वो आप देख सकते हैं, कंपनी के जो बोरोइंग्स हैं वो ईयर ऑन ईयर यहाँ पे बढ़ते हुए आपको देखने को मिलेंगे। ऑल्दो यहाँ पे कंपनी के रिजर्व्स भी काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्रूव हो रहे हैं, जिस तरीके से कंपनी के बोरोइंग्स बढ़े हैं, तो उतनी चिंता वाली कोई बात नहीं है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे इनका जो रिजर्व्स है ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीज़ है और जो बाईबैक आया है वो ऑलमोस्ट 5.71 परसेंटेज का है, यानी कि मैक्सिमम साइज की बात करें तो 1100 करोड़ का यहाँ पे बाईबैक होने जा रहा है। चलिए एनालिस्ट की यहाँ पे माने तो 26 एनालिस्ट ने इसको कवर किया है, जिसमें से 88 परसेंटेज ने बाई की रेटिंग दी है और इनका ये मानना है कि जो प्राइस अभी चल रहा है वहाँ से लोअर साइड जो है वो अपसाइड आपको 6% देखने को मिलेगा 734, और जो मैक्सिमम की यहाँ पे इन्होंने बात की है वो 68 परसेंटेज का हाई है जो कि है ग्यारह सौ साठ रुपये। अगर हम इसके सपोर्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं 700 पर हमें एक सपोर्ट देखने को मिलता है और 680 पर इसका एक मेजर सपोर्ट जो है वो आपको देखने को मिलेगा। फर्दर वहां से अगर स्लिप होता है तो आप देख सकते हैं अगला सपोर्ट जो है वो 650 पर आपको देखने को मिलेंगे। एक बेहतरीन सपोर्ट की बात करें जो मार्जिन ऑफ सेफ्टी वाला लेवल है वो मुझे लगता है 600 का लेवल काफ़ी बेहतरीन इस स्टॉक में आपको देखने को मिल सकता है। चलिए बात करते हैं इसमें करना क्या है। तो जिनके पास इसमें होल्डिंग है तो वो आराम से इसमें होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। कंपनी काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है एग्रोकेमिकल स्पेस में, लेकिन जिनके पास नहीं है और वो इस बाईबैक की न्यूज़ को देख करके इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत स्ट्रेटजी होती है किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने की। दोस्तों अगर आपका इनके बिजनेस में कन्विक्शन है, अगर आपको फेथ है इनके जो बिजनेस का मॉडल है, ये जिस सेक्टर में कार्य करती हैं वहां पर अगर आपको फेथ है तो ही आप इस स्टॉक में निवेश कर सकते हैं। वहीं अगर हम कुछ ब्रोकर हाउसेस की बात करें मॉर्गन स्टैनली की, तो वहां पे इन्होंने यूपीएल में ओवरवेट की रेटिंग दी हुई है और अगर टारगेट की बात करें तो 951 का टारगेट यहाँ पे इन्होंने दे दिया है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कंटेंट पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for the watching the video.